अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब तो माई चैनल क्लिक दा बेल आइकन नाइवर मिसिंग अपडेट बिसमिल्लायरमाने रहीम अससलामु अलाइकुम तोड़े आप इस तेस्टी यमी गुलाब जामन इन्हें आप किसी भी खुशी के मौके पर कृण सर्भाट daí कंब इसमें घजाए उसमें फ्यसके आप सर्भाट इसमें दर मघाल और मटन बीडर। सबदीम हैं तक इसमें कोई लाप ना बने आपने इसे अच्छी ज़रा से मिक्स कर लेना है आप सब देख सकते हैं ये आहिस्ता इस्ता थिक हो रहा है आपने इसे एट लिस फाइफ टो सेमन मिनट तक कुप करना है ये आहिस्ता इस्ता पैन छोड़ देगा जब हमारा खोया बिल्कुल रेडी हो जाएगा तो ये बिल्कुल एक डो की शकल में आ जाएगा अब ये आप सब देख सकते हैं ये आहिस्ता इस्ता पैन छोड़ रहा है ये हमारा खोया रेडी हो चुका है चलते हैं step 2 की तरफ यह वही होया है जो हमने अभी बनाया है 3 फिंच बेकिंग पाउडर 1 कप फ्लोर बाउल ले ले और में तीनों इंग्रीडियंट्स को एड़ करके अच्छी तरह से गूंद ले अगर आपकी डोर ड्राई होगी तो आप इसमें मिल्क पी अड़ कर सकते हैं यू कन सी ड़ अब ये डोर रेड़ी हो चुकी है अब हम इसके चोटे चोटे बाउल बनाएंगे चोटे बना ले बड़े बना ले जितने आप बनाना चाहते हैं उतने बना सकते हैं आप सब देख अब यह बावल रेडी हो चुके हैं फ्राइब होने के लिए चले हैं फ्राइब करते हैं एक पैन में गी ले ले और इन बावल को एड़ कर ले बिसमिल्ला याद रहे गी ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए आप ओल में भी फ्राइब कर सकते हैं इन्हें लो फ्लेम पे बुर्जा कलर नहीं आजाता खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं आप इन्हें अपने घर में जरूर राइड कीजिएगा आइस्टा इस्टा यह ब्राउन हो रहे हैं अलहम्दुलिल्ला अलहम्दुलिल्ला अब आप देख सकते हैं कि यह गुलाब जामुन रेडी हो अब इन्हें 30 मिनिट के लिए कवर कर दें आफ्टर 50 मिनिट पात आप सब देह सकते हैं लजीज मज़ेदार घुलाब जामँन तयार हैं क्ाने के लिए मASHाललह हमारे सबर दस्य गुलाब जामुन तयार है आप सब ने देखा कि आप सब गुलाब जामन कितनी असानी से अप आपकिर क्या सोच रहे हैं चलें जाएं बनाएं और कमेंट में आकर बताईएगा कैसे बने थे इन्हें आप किसी भी खुशी के मोगे पर अपने घर में बना सकते हैं आपकिर को पर अपना करम करें आमीन सुमामीन हस्ते मुस्कुराते रहें खुशियां बांटे रहें मुझे दीजिये इजासत मुझे अपनी दुआ में जरूरियाद रखेंगा टेक्र अलाहाफिज कि अग्लिवाइए जोड़ से सुमामीन हैं